भारत के कई राज्यों में हाल ही में चुनाव पूरे हुए हैं और इन चुनावों के दौरान जो एक शब्द आपको टीवी पर बार-बार दिखाई दिया होगा वो है एग्जिट पोल। तो ऐसे में आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर एग्जिट पोल क्या होते हैं, उनको किस तरह से आयोजित किया जाता है और उनका महत्व क्या होता है, साथ ही उनकी आलोचना क्यों की जाती है, इस पर भी बात करेंगे और भारत में लेकर इसको क्या नियम है, तो नियमों को भी समझेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को एक बार समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज यानी कि खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम एग्जिट पोल क्या होते हैं ये जानेंगे और साथ ही एग्जिट पोल का आयोजन किस तरह से किया जाता है उसको भी समझेंगे। इसके अलावा भारत में इसको लेकर क्या नियम मौजूद हैं, नियमों पर भी बात करेंगे और अंत में एक प्रश्न पर भी चर्चा होगी। ये जो पूरा विषय है मुख्य तौर पर सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से जुड़ा हुआ है और आप इसे भारतीय समाज और चुनाव जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। इसके अलावा पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव्स एक्ट 1951 और 1950 से भी आप इसको जोड़कर देख सकते हैं। तो ये पूरा विषय हुआ। अब हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले एग्जिट पोल क्या होते हैं, एक बार एग्जिट पोल पर बात कर लेते हैं। तो अगर एग्जिट पोल की बात करें तो हम कह सकते हैं कि एग्जिट पोल एक तरह के मतदाता सर्वेक्षण है, एक तरह का वोटर सर्वे है जिसमें जो वोटर है उनकी राय जानने की कोशिश की जाती है, उनका, उनके, उनका मत क्या है, उनका ओपिनियन क्या है, ये जानने की कोशिश की जाती है। और ये चुनाव नतीजे आने से पहले जारी किए जाते हैं, यानी कि ये चुनाव नतीजों का पूर्वानुमान बताते हैं कि जो नतीजे आने वाले हैं उन नतीजों में हमें किस तरह के आंकड़े देखने को मिल सकते हैं। आयोजन कहाँ होता है इनका? तो इनका आयोजन आपको मतदान केंद्रों के बाहर दिखाई देगा, यानी कि जब लोग वोटिंग करने के बाद एग्जिट करते हैं वहां पर आपको इनका आयोजन दिखाई देगा। और इसी वजह से इस पूरे सिस्टम को एग्जिट पोल कहा जाता है, क्योंकि आप चुनाव, अ, मतदान करके वापस आ रहे होते हैं, एग्जिट कर रहे हैं, इसी वजह से इसे एग्जिट पोल कहा जाता है। तो एक और शब्द आता है एग्जिट पोल के अलावा, वो शब्द है जनमत सर्वेक्षण, यानी कि पब्लिक ओपिनियन। तो ये एक इंपॉर्टेंट शब्द है और दूसरा शब्द है एग्जिट पोल। दोनों में क्या डिफरेंस है? डिफरेंस ये है कि ये जो जनमत सर्वेक्षण है ये मतदान से पहले आयोजित होता है, यानी कि वोट पड़ने से पहले इसका आयोजन होता है, जबकि जो एग्जिट पोल है वो मतदान के पूर्व आयोजित किया जाता है। तो अलग-अलग है दोनों, लेकिन डिफरेंस क्या है दोनों में? तो डिफरेंस इस सिद्धांत के आधार पर है कि माना जाता है कि जब आप वोट करके बाहर आ रहे होते हैं तो आपकी मेमोरी बहुत फ्रेश होती है, आप ये बता सकते हैं कि आपने किसको मतदान किया है, क्यों मतदान किया है। जबकि अगर आप पहले सर्वेक्षण करते हैं तो इस बात का सही ढंग से अनुमान लगाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसी वजह से exit poll का आयोजन जो है वो मतदाओं, वो मतदान करने के बाद किया जाता है। ये तो exit poll की बात हुई। अब अगर इसके इतिहास की बात करें तो exit poll का भारत में पहले exit poll का जो आयोजन हुआ था वो हमारी दूसरी लोकसभा के दौरान 1957 में हुआ था और इसका आयोजन किया था Indian Institute of Public Opinion की ओर से। अब आपको यहां पर यह बताना है कि भारत में जो पहला लोकसभा चुनाव था वो किस साल आयोजित किया गया था। तो ये तो exit poll की हमने बात की। अब हम बात करते हैं कि exit poll का आयोजन किस तरह से होता है। तो exit poll का जो आयोजन है वो अलग-अलग ग्रुप्स द्वारा किया जाता है, अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स द्वारा किया जाता है और अलग-अलग इंस्टीट्यूट अपने अलग-अलग मेथड्स को फॉलो करते हैं। कुछ इंस्टीट्यूट अपनी अलग तकनीक बनाते हैं, कुछ इंस्टीट्यूट का जो सैंपल साइज है वो अलग होता है, कई का सैंपल साइज बीस हजार होता है, कई का सैंपल साइज तीस हजार होता है। तो सैंपल साइज जो है वो इसी के बीच में आपको दिखाई दे जाएगा। अब होता क्या है, तो चुनाव आयोजित होने के बाद जब लोग मतदान करके वापस आ रहे होते हैं तो वहां पर लोगों को रोका जाता है। उनसे या तो व्यक्तिगत तौर पर उनसे, उनसे किसी को, कोई व्यक्ति जाकर उनसे सवाल पूछ सकता है, या फिर ऑनलाइन माध्यम से या फिर फोन के माध्यम से, टेलीफोन के जरिए उनसे सवाल पूछे जा सकते हैं। और सैंपल साइज की हमने बात की कि एक जो एवरेज सैंपल साइज है अभी तक जितने भी exit poll हुए हैं उनका 20 से तीस हजार होता है। केवल 2009 की लोकसभा का जो चुनाव था उसके दौरान जो सैंपल साइज था वो सैंतीस हजार के आसपास था। ये अब तक का सबसे बड़ा सैंपल साइज है। तो ये सैंपल साइज की हमने बात की। एक प्रश्नावली तैयार की जाती है जिसमें तमाम प्रश्न शामिल होते हैं कि आप किसको मतदान कर रहे हैं, आप क्यों मतदान कर रहे हैं, किन फैक्टर्स के आधार पर मतदान कर रहे हैं, तो ये तमाम चीजें पूछी जाती हैं। तो ये हमने पूरा exit poll की बात की हमने। इसके अलावा कौन आयोजित करवाता है इसको, तो इसको मुख्य तौर पर जो न्यूज चैनल्स होते हैं वो exit poll का आयोजन करते हैं, क्योंकि इससे उनको टीआरपी मिलती है। तो आपने देखा होगा कि जब भी exit poll आता है तो अलग-अलग न्यूज चैनल का नाम लिखा होता है उसमें, और उसमें एक इंस्टीट्यूट का नाम लिखा होता है जो कि उसको आयोजित कर रहा है। तो ये हमने इसके आयोजन पर भी बात कर ली। अब यहाँ पर भारत में इसको लेकर क्या नियम है, तो एक बार नियमों पर भी बात कर लेते हैं। तो अक्सर जो भारत की राजनीतिक पार्टियां हैं वो exit poll और जो ओपिनियन पोल होता है, जो जनमत संग्रह होता है, जनमत सर्वेक्षण होता है, उसकी आलोचना करती रही हैं, क्योंकि जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उनका कहना है कि ये जो ओपिनियन पोल है, जो exit poll है, ये राजनीति से मोटिवेटेड होता है, राजनीति से प्रेरित होता है, तो इसको अपने हितों के लिहाज से आप मॉडिफाई कर सकते हैं और अगर आप इसको मॉडिफाई करेंगे तो आप जनता के ओपिनियन को भी प्रभावित कर सकते हैं। तो इसी को लेकर तमाम राजनीतिक दल जो है वो लगातार इस पूरी व्यवस्था की आलोचना करते रहे हैं। अब इस पूरे मामले को कई बार सुप्रीम कोर्ट में भी चुनौती दी गई। जैसे 2009 की ही बात करें तो 2009 में इलेक्शन कमीशन की ओर से गाइडलाइन जारी की गई थी कि आप एक निश्चित समय में exit poll या फिर ओपिनियन पोल जारी नहीं करेंगे। लेकिन कई जो मीडिया हाउस थे उन्होंने इलेक्शन कमीशन की बात को नहीं माना, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास सजा देने की शक्ति नहीं है, खासतौर पर आम नागरिकों को। तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उस पूरे मामले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी और अब तक तीन बार सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को चुनौती दी जा चुकी है। इसी को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने फरवरी 2010 में लोक प्रतिनिधि अधिनियम दो में संशोधन किया था। रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ पीपल्स एक्ट में संशोधन किया गया था, इसमें बदलाव किया गया था और बदलाव के माध्यम से ये तय किया गया कि इसमें एक धारा ऐड की गई, धारा 126 ए। और धारा 126 ए ये तय करती है कि भारत में एक निश्चित समय तक, खासतौर पर नियम ये कहते हैं कि जब भारत में नोटिफिकेशन इशू होता है और चुनाव का जो अंतिम दिन है उसके बीच में आप एग्जिट पोल जारी नहीं कर सकते हैं। आप एग्जिट पोल या फिर ओपिनियन पोल चुनाव आयोजित होने के बाद ही जारी करेंगे। तो एक निश्चित अवधि में चुनाव से पूर्व जो है exit poll पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो ये भारत में एक फ्रेमवर्क हुआ, नियमों की हमने बात कर ली है। अब अंत में इस पूरे विषय से जुड़े एक सवाल को भी देख लेते हैं। सवाल करंट अफेयर का है, सवाल प्रीलिम्स का है और आप आसानी से सवाल के जवाब को दे सकते हैं। हमारा सवाल है कि भारत का पहला exit poll किस चुनाव के दौरान आयोजित किया गया था। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पहला लोकसभा चुनाव, ऑप्शन बी दूसरा लोकसभा चुनाव, ऑप्शन सी तीसरा लोकसभा चुनाव या फिर ऑप्शन डी चौथा लोकसभा चुनाव। तो ये इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। साथ ही आपको ये भी बताना है कि भारत का जो पहला लोकसभा चुनाव था वो किस वर्ष आयोजित किया गया था। तो ये आज की हमारी पूरी वीडियो हुई। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे प्रोग्राम खासतौर पर जो द हिंदू का प्रोग्राम है वो भी देख लीजिए। इसके अलावा आपके लिए एक सूचना ये भी है कि हमारा जो इन फोकस प्रोग्राम है वो आपसे जल्द ही आपको रोज सुबह आठ बजे दिखाई देगा, क्योंकि लगातार लोगों की मांग थी कि कार्यक्रम को थोड़ा ऊपर किया जाए, तो कार्यक्रम में शिफ्ट हुआ है। अब कार्यक्रम को आप रोज सुबह आठ बजे देख सकते हैं। जाहिर तौर पर पूरे कार्यक्रम के दौरान जो तमाम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनका विस्तार पूर्वक विश्लेषण किया जाता है। तो ये जो पूरा विषय है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन फोकस कार्यक्रम को देखना मत भूलिएगा। इसके अलावा द हिंदू का जो प्रोग्राम है उसको भी देखिए। रोज सुबह साढ़े नौ बजे हम द हिंदू अखबार की तमाम जरूरी खबरों का विश्लेषण करते हैं। तो ये आज का हमारा टॉपिक हुआ। मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।